Once again welcome to your YouTube channel YouTube का कीड़ा। फ्रेंड्स, आज मैं आया हूँ kanpur की सबसे बड़ी फूल मंडी में, जो कि पड़ती है नौबस्ता के पास। तो आज का ये व्लॉग होने वाला है फूल मार्केट का, जो कि अब तक शायद किसी ने भी नहीं आपको दिखाया होगा। तो आज मैं दिखाने वाला हूँ आपको kanpur की सबसे बड़ी फ्लावर मार्केट। तो आइए चलते हैं अंदर और देखते हैं यहाँ पे किस किस प्राइस में फ्लावर बिकते हैं। अगर आप भी अपने घर में कोई भी सजावट साज सज्जा करना चाहते हैं या किसी भी पर्पज़ से आपको फ्लावर की ज़रूरत हो तो डायरेक्ट आप यहाँ से आके ले सकते हैं फ्लावर बहुत ही सस्ते दामों पर।
इसी तरीके आप भी करवाएं अपने बिजनेस का एडवर्टाइजमेंट, लिंक डिस्क्रिप्शन पे।
गुलाब सत्तर अस्सी।
सत्तर रुपये अस्सी रुपये किलो। अच्छा,
पंद्रह रुपए किलो बिक रहा है।
ये जो गुलाब गुलाब है वो, तो इनके रेट बढ़ते कब हैं, गिरते कब हैं?
गुलाब बिक रही चालीस रुपए किलो। इनका कोई भरोसा नहीं है, कल भी कल चालीस से साठ भी हो सकता है।
मतलब कल बढ़ भी सकता है, कल गिर भी सकता है। अच्छा अच्छा, तो ये सब रोज़ मतलब रोज़ अलग रेट होते हैं यहाँ के, रोज़ अलग।
हाँ, पच्चीस रुपए किलो। हाँ, ये रोज घटते बढ़ते रहते हैं रोज।
और ये मार्केट कितने बजे से कितने बजे तक लगती है?
मार्केट पाँच बजे से ग्यारह बजे ग्यारह बजे लग रहती है।
ग्यारह बजे।
ग्राहक कहाँ कहाँ से आते हैं?
अरे भरुआ मौदा कबरई उरई झांसी जालौन इटावा लग के आवत है।
सब जगह से ग्राहक आते हैं।
हाँ।
आप भैया कहाँ से आए हैं?
हम भैया खाड़ेपुर रोशन बिहार नवस्था kanpur से आए हुए हैं।
अच्छा, तो यहाँ पे फूल आपने ख़रीदे?
भैया जी यहाँ फूल खरीदे हैं और यहाँ पे रेट तुरंत बताएंगे बाईस रुपये, तुरंत कहने लगेंगे तीस रुपया।
अच्छा, ऐसा होता है।
जी।
और आप क्या मंदिर वंदिर में लगाते हैं फूल?
मंदिर नहीं है भैया, दान में जा रहा है फूल।
अच्छा, दान में जा रहा है, तो कीमत में ऊपर नीचे करते रहते हैं ये लोग।
जी। हाँ जी, ये भाव एक रेट पे नहीं चलते, भाव दो तीन रेट बता देते हैं। ज़रा देर में पच्चीस गाएंगे, इसके बाद चालीस गाने लगेंगे गेंदा, और गुलाब का फूल गाएंगे पचास रुपये, फिर गाएंगे साठ रुपये, फिर अस्सी रुपये आ जाएंगे सीधे डायरेक्ट।
अच्छा अच्छा,
जी।
सत्तर रुपये अस्सी रुपये किलो। अच्छा, तो आइए पूछ लेते हैं गेंदा क्या रेट चल रहा है। गेंदा अंकल जी क्या रेट चल रहा है? हाँ, बीस रुपये किलो। अच्छा, और इससे अच्छी क्वालिटी भी आती है? ये पच्चीस रुपये किलो है। अच्छा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बीस रुपये पच्चीस रुपये किलो में गेंदा है। और ये क्या रेट है? साठ रुपये किलो। ये फ्लावर है साठ रुपये किलो। ये इसको, ये कौन सा फूल है? गुलदावरी फूल, गुलदावरी सफ़ेद फूल साठ रुपये किलो। बिजली का फूल इसको कहते हैं।
अच्छा, इन सब इलाकों में अपने kanpur में ही फूल मंडी है केवल, मतलब और कहीं पे है कि नहीं है?
नहीं, सब जगह है भैया, लखनऊ में भी है, सब जगह है।
सब, लेकिन अपनी kanpur की कुछ ज़्यादा ही फेमस है क्योंकि यहाँ का रेट वेट अपने हिसाब से सब।
kanpur की ज़्यादा फेमस है। हाँ, सुरक्षित, हाँ सही है बिल्कुल भैया।
तो यहाँ की मतलब आप समझ सकते हो कि कितनी दूर दूर से।
ये जो kanpur की फ्लावर मार्केट है ये काफ़ी दूर दूर तक फेमस है। अपने kanpur से काफ़ी दूर दूर तक, लगभग सत्तर से अस्सी किलोमीटर तक फेमस है। और सत्तर अस्सी किलोमीटर तक के ग्राहक यहाँ पे आते हैं फ्लावर्स ख़रीदने के लिए। तो kanpur के इस फ्लावर मार्केट अगर आप भी आना चाहते हैं और ख़रीदना चाहते हैं होलसेल प्राइस में फ्लावर्स डेकोरेशन के लिए, तो यहाँ का पूरा एड्रेस मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। आप सीधे गूगल के सर्च से यहाँ पे आराम से पहुँच सकते हैं। रिटेल की शॉप होगी। ये माला क्या रेट की है?
कौन वाली? ये वाली, ये वाली तीस रुपए की।
तीस रुपए की। अच्छा, और ये एक फ्लावर कितने का है गुलाब का?
बीस रुपए का।
बीस रुपए का। यहाँ पे ये जितनी दुकानें आप देख रहे हैं लगी हुई, ये सब रिटेल की शॉप है और इसके अंदर जो पूरी मार्केट है वो होलसेल की मार्केट है। यहाँ से आप फ्लावर लेंगे तो रिटेल पे आपको मिलेंगे और अंदर मार्केट में जाएंगे तो होलसेल में फ्लावर आपको मिलेंगे किलो के भाव में। जितने सस्ते आपको फ्लावर अंदर मार्केट में मिल जाएंगे उतने शायद आसपास की किसी मार्केट में नहीं मिलेंगे। इसलिए kanpur की Wholesale Flowers market बहुत ज़्यादा फेमस है। दूर दूर से लोग यहाँ पर फ्लावर लेने आते हैं। कुछ लोग हैं, इनसे हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर कितनी दूर दूर से लोग आते हैं?
अरे दो सौ ढाई सौ किलोमीटर से आवत है, उरई उरई जालौन सब से लोग
दो ढाई सौ किलोमीटर दूर से।
तो जैसा कि जानकारी मिली है, दो ढाई सौ किलोमीटर दूर से भी लोग यहाँ पे फ्लावर ख़रीदने के लिए आते हैं। इतनी ज़्यादा फेमस है अपने kanpur की ये फ्लावर मार्केट। आज की वीडियो में हमने फुल एक्सप्लोर किया था kanpur की फ्लावर मार्केट को, जो कि Wholesale Flowers market है। तो अगर ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट सेक्शन में अपनी राय मुझे ज़रूर देना, ठीक है। तो आज के इस व्लॉग को हम यहीं पे एंड करते हैं। बाय, टेक केयर, आप सब लोग अपना ख्याल रखना।